आप देख रही है वर्दान उंग्या न्यूस क्रिप्या चानल को लाइज पर सबस्क्राइब अवर्शिए तानपुर थाना कोत्वाली में तैनात दरोगा पवन कुमार दुबे पर लगा आरोपियों से मोटी रकम लेकर आई जी आरेस पर फरजी रिपोर्ट लगाने का आरो आपको बता दे एक फरवरी दो हजार चौबीस को डिफरिन उर्सला अस्पताल में अपनी मासूम बच्चियों को इलाज के लिए एक पत्रकार के बेटा आकल हुसेन इलाज के लिए गया था जहां पीडित अपनी बाइक खड़ी कर रहा था उसी समय वैद रूप से चल रह हिस्संचालक उसके गुर्गुन ने 20 रूपे मांगे पत्रकार के बेटे ने कहा कि बच्चों को दिखाकर आ रहा हूं जिसपर स्टैंसंचालक ने गालिया दी जिस पर उप्रोकतार ओपियों ने जान से मार देने की धमकी दी। पत्रकार के बेटे ने संबंदित थाना पुलिस से शिकायत किया और अधिकारियों को पोर्टल ट्विटर एमेल के माध्यम से शिकायत किया। जो कि अस्पताल की ओनलाइन परचे पर तिथी अनकित भी है। आपका देखे मेरा नाम हामिद हुसायन है। हम पेसे से पत्रकार हैं। इंडिया निउच 28 के यूपी स्ट्वेट से रिपोर्टर है। मेरा बेटा आकिल हुसायन बीते दिनों एक फरवरी 2024 को मासुम बच्चियों को दिखाने उर्सला हास्ट का अलटाप रेनी गया था। वहाँ पर गाड़ी खड़ी कर रहा था कि अवाएद रूप से स्ट्रेंड संचालक जो वहाँ पर स्ट्रेंड चला रहे हैं। जिसका बिवाद भी अस्पताल वालों से आ जिससे भी मानियन याले में हैं। उन्होंने कहा कि भाई बीस रुपए दो इसने कहा मैं दिखा कि आ रहा हूं दे रहा हूं तब यह बच्चों की जादा खराब है। इस ट्रेंड संचालक उसके साथियों ने गाली गरोच सुरूट कर दिया देना तो इसने अपना बीडियो निकाला और बीडियो बनाने लगा। इसके बाद उन्हों ने जपटा मारत जो कि वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरीके गाली करोच किया जा रहा है। उसके बाद खैर दिखाने चला गया उसके बाद उन्होंने कहा कि दुबारा तुब आएगा तो मैं जान समार दूँगा। इसने थाना कोतवाली पुलिस के सिकायट के लेकिन कोई कारवाई दिया। आकिल हुसाइन ने पोर्टल पे ट्यूटर पे इमेल करके अधिकारियों को आउगत कराया। जिस पर थाना कोतवाली पुलिस के मिस्ट्रेट कानपुर्णगर ने। दरोगा चौकी इंचार्ग पवन कुमार दुबे को जाजी गई। दरोगा जी ने क्या किया कि स्टेट संचालक से साट गांट आरूपियों सका लिया। और साट गांट करने के बाद घटना की उन्होंने तिती बदल दी एक परवरी दोजार चौबिस को घटित घटना को उन्होंने अपनी रिपोर्ट में दो परवरी दोहजार चौबिस रिखा। यह कहा कई बार बुलाया गया लेकिन आया नहीं एक बार दरूगाजी ने फोन किया था तो मेरे बेटे ने कहा गाड़ी में चलाने के लिए बाहर निकला आयो हूँ एक दो दिन में आपसे मुलाकात कर लूँगा। लेकिन उन्हें ने क्या किया उदर सिटिंग गेटिंग का खेल करके अमामले के रफ़ा दफ़ा कर दिया। हम ये चाहते हैं कि उपरोग प्रैकरण की बिदवर्ट मानियें परदेश के मुक्या आदितियों की नाप जी से डी जी पी साहब से और पुलिस के विस्णर साहब से अन्रोध है मेरा कि किसी आईपियस अदिकारी से जांच कराएं जिससे आरोपियों को बिरुद्ध और और वो आरोपियों सांडगांट रखने वाले चौकी इंचार्जपवन कुमार्दवे के बिरुद्ध कारवाई हो सकते हैं क्योंकि मानिये योगी जी ने अवायद स्टेंड संचारल को कि खिलाब पहले ही कहा था कि विद्वत कारवाई होनी चाहिए तमाम घट्राएं हो रही है कुछ आईसे पुलिसकर भी हैं जो घूसखोर है उनकी वज़े से सरकार की छबीदू मीं लो रही है तो मेरा अनुरोध है कि अईसे घूसखोर पत्रकारों अधिवक्ताओं वो समाज सेवियों के हित्मे कारियरत राष्ट्रिय संवित्हन नेशनल मीडिया प्रेस क्लब में सदस्यता पाने हितु 9-4-5-0-1-2-2-5-9-2 पर संपर्क करें वो सदस्य बनकर हर पीरित की आवाज बने